जय हिंद, मैं ललित खत्री और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता MTTV India. सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे एक पोस्ट में दावा किया जा रहा है कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के एजेंडे के मुताबिक देश में नया संविधान 21 मार्च 2020 से लागू होगा, जो हिंदू कैलेंडर के मुताबिक
Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer.
नया वर्ष होगा। MTTV इंडिया की टीम ने इसी पोस्ट की पड़ताल की और पड़ताल में यूजर का दावा गलत निकला। सोशल मीडिया पर वायरल हो रही ऐसी पोस्ट जिसमें देश में किसी भी नए संविधान के लागू होने की खबर बताई जा रही है, वो सरासर झूठी है। दरअसल फेसबुक पर एक यूजर है लकी आर्या, इसने भारत के नए संविधान के दावे को लेकर लिखा है कि संघ का एजेंडा नया संविधान, लेकिन मैं इसको अपनाना तो दूर, इससे पसंद भी नहीं करता हूं। मैं सिर्फ भारत के संविधान को मानता हूं। जय भीम, जय संविधान। हमने इस पोस्ट की पड़ताल की। इस पोस्ट में कई मनगढ़ंत बातों का जिक्र करते हुए लिखा गया है कि यह नए संविधान का संक्षिप्त रूप है, विस्तृत संविधान तैयार हो रहा है। इस पर जनता अपने विचार और सुझाव 15 मार्च 2020 से पहले प्रधानमंत्री कार्यालय नई दिल्ली में भेज सकती है। उसकी एक कॉपी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कार्यालय नागपुर महाराष्ट्र में भेजनी होगी। भारत सरकार के विधि और न्याय मंत्रालय की वेबसाइट पर हिंदी और अंग्रेजी के अलावा अन्य भारतीय भाषाओं में संविधान की उद्धृत प्रति को देखा और पढ़ा जा सकता है। कानून मंत्रालय की वेबसाइट पर मौजूद संविधान 1 अप्रैल 2019 तक अपडेटेड है। भारतीय संविधान को संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को स्वीकार किया था और इसे 26 जनवरी 1950 को लागू कर दिया था। इसी वजह से 26 जनवरी को सालाना गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। वायरल पोस्ट में वोटिंग और शिक्षा के अधिकार, बोलने की आज़ादी, घूमने फिरने की आज़ादी के अधिकार, सूचना का अधिकार, संपत्ति का अधिकार और सरकारी सेवाओं के अधिकार को जाति विशेष तक सीमित करने का दावा किया गया है, जबकि भारतीय संविधान में समतामूलक और न्याय आधारित व्यवस्था का जिक्र है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में इन्हें साफ-साफ पढ़ा जा सकता है। आपको बता दें कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ एक सामाजिक और सांस्कृतिक संगठन है और संघ ने अभी तक नए संविधान को लिखे जाने जैसी कोई बात नहीं की है। ये पोस्ट संघ को लेकर सिर्फ दुष्प्रचार भर है। वहीं आपको याद दिला दें कि नई दिल्ली के विधान विज्ञान भवन में भविष्य का भारत कार्यक्रम में बोलते हुए संघ प्रमुख मोहन भागवत ने साफ-साफ कहा था कि हमारी प्रजातांत्रिक देश में हमने एक संविधान स्वीकार किया है। अपना संविधान अपने देश की सर्वसहमति है, इसलिए उस संविधान के अनुसार और अनुशासन का पालन करना हमारा कर्तव्य है। संघ इसको पहले से ही मानता है। इस पूरी पड़ताल के बाद यह स्पष्ट है कि वायरल पोस्ट में जो दावा किया जा रहा है कि देश का नया संविधान हिंदू कैलेंडर के मुताबिक नए साल यानी 21 मार्च 2020 से लागू होगा, वो झूठ है। आपको बता दें कि हिंदू कैलेंडर के मुताबिक नववर्ष की शुरुआत चैत्र शुक्ल प्रतिपदा से होती है और इस साल यह तारीख 25 मार्च को है। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो MTTV INDIA के पेज को फॉलो करें और अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें। वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंह के साथ मैं ललित खत्री।